पंखुरी अपनी सास सीमा के साथ रहती है। दोनों सास बहू बहुत कंजूस होती है। एक दिन की बात है, क्या करें माँ जी, अभी तो ये काम वाली भी जा चुकी है, अब हमारे घर पर काम करने कौन आएगा? लेकिन पंखुरी, मुझे एक बात समझ नहीं आती कि इस घर में काम वाली बाई टिकती क्यों नहीं है। हाँ गिरीश की माँ, अरे तुम दोनों ने तो हमेशा से ही महंगी काम वाली रखी है, हमें पता है बाकी की काम वालियां कितना पगार लेती है, लेकिन तुम तो दस हजार देती हो, उसके बावजूद भी वो काम छोड़ के कैसे चली जाती है। अब क्या कर सकते हैं गिरीश के बाबूजी, हमें अब नई काम वाली ढूंढनी पड़ेगी और उसे एक्स्ट्रा के पाँच सौ रुपए भी देने होंगे ताकि वो हमारे घर पर टिक सके और हमें छोड़ कर ना जाए। हे भगवान, अच्छा बाबा ठीक है, दे दूंगा मैं। गिरीश और बलवंत के जाने के बाद पंखुरी अपनी सास से कहती है, देखा माँ जी, अब तो ये काम वाली भी भाग गई और साथ ही हमें पैसे भी नहीं देने पड़े। <laughs> हाँ बहू, अब जो नई काम वाली आएगी उसके साथ भी हम यही करेंगे और उसे भी फंसाकर भगा देंगे। फिर सीमा और पंखुरी अपने लिए फिर से एक सस्ती काम वाली ढूंढने लगती है और उन्हें एक गरीब काम वाली मुनमुन मिलती है। बड़ी मैम साहब, छोटी मैम साहब, मुझे आप दोनों बस काम दे दो, मुझे पैसों की बहुत जरूरत है। वो तो ठीक है, लेकिन हम तो तुझे सिर्फ दो हजार ही दे सकते हैं, समझी तू? क्या सिर्फ दो हजार? लेकिन ये तो बहुत ही कम है। देख मुनमुन, हमें महंगी काम वाली नहीं चाहिए। अगर तुझे काम चाहिए तो कर लो, वरना खिसको यहाँ से। तुम एकलौती ही नहीं हो इस मोहल्ले में, हमें कोई और मिल जाएगी। नहीं नहीं छठी मैम साहब, मैं मैं करूंगी ना काम, मुझे पैसे और काम की बहुत जरूरत है। मुनमुन अब घर के काम करने लगती है, लेकिन जैसे ही महीना खत्म होने की बारी आती है तभी दोनों सास बहू वापस प्लान बनाती है। माँ जी, महीना खत्म होने को आया है और अभी हमें प्लान को अंजाम देना ही होगा। क्या करना है वो तो आप जानती ही हो, तो शुरू करें? हाँ बहू, चल। फिर सीमा और पंखुरी दोनों फर्श पर तेल गिरा देती है और जब मुनमुन वहां से गुजरती है तभी उसका पैर फिसल जाता है और वहां पर रखा हुआ वास गिरकर टूट जाता है। हे राम जी की, अरे ये क्या सत्यानाश कर दिया तूने मुनमुन, आंखें है कि बटन, या गिरवी रख के आई है कहीं पर? ये इतना बड़ा वास तुझे दिखाई कैसे नहीं दिया?
ओ नो माँ जी, ये वास तो काफी महंगा है, पूरे दस हजार का था ये, और तुमने तो पूरे दस हजार का नुकसान कर दिया मुनमुन। बेशरम औरत, तुम गरीबों की यही आदत होती है, महंगी महंगी चीजों का नुकसान करती हो तुम।
माफ कर दीजिए मेम साहब, मैंने जानबूझकर नहीं किया ये। इस फर्श पे तो पहले से ही तेल फैला हुआ था।
हाँ हाँ, तुमने बिल्कुल सही कहा, तेल ने कहा होगा कि चलो आज बॉटल में से निकलते हैं और फर्श पे फैलते हैं। क्या बकवास करती हो तुम भी मुनमुन। अरे तुम इस घर की काम वाली हो, फर्श साफ करने की जिम्मेदारी तुम्हारी है, लेकिन नहीं, तुम तो एक गैर जिम्मेदार काम वाली हो।
लेकिन इस नुकसान की भरपाई तो मैं तुझसे लेकर ही रहूंगी, और अब अगले चार महीनों तक तुझे तनख्वाह नहीं मिलेगी, इस महीने की भी नहीं मिलेगी, क्योंकि पूरे दस हजार रुपए का नुकसान हुआ है। क्या? हे भगवान, यहाँ तो ये दोनों मेरी बात सुनने को ही तैयार नहीं है, मानो जैसे दोनों की दोनों पागल खाने से छूटी है। मैं ऐसा नहीं होने दे सकती, मैं यहाँ पर दिन रात काम करूंगी और मुझे कुछ नहीं मिलेगा। नहीं नहीं, मैं तो कल से यहाँ आऊंगी ही नहीं बाबा।
और इस तरह ये काम वाली भी अगले दिन से आना बंद कर देती है। और इसी तरह सीमा और पंखुड़ी हर काम वाली को किसी ना किसी नुकसान में फंसाकर उनसे भरपाई मांगती है, और डर के मारे वो बेचारी काम वाली अगले दिन आती ही नहीं।
<laughs> चल बहू, ये काम वाली भी गई डर के मारे। हमारे पति को लगता है कि हमने एक महंगी काम वाली रखी है, जबकि असल में तो हम सस्ती काम वाली रखते हैं, लेकिन उसे भी फंसाकर पैसे नहीं देते
और फिर सारे पैसों से ऐश करते हैं। <laughs>
<laughs> चल बहू, अब अगली बकरी ढूंढते हैं।
हाँ माँ जी, चलो। एक दिन जब गली की सारी कामवालियां एक दूसरे से मिलती है, तभी वो उनको सीमा और पंखुड़ी के घर में हुए हादसे के बारे में बताती है।
का दया रे दया, ई तो का कहत रे मुनमुनिया, तोरे से भी कोनो नुकसान हुई गवा वहां पर, और ओकरे बाद में तोरा को भी भरपाई कराई के खातिर तोरी तनख्वाह में से पैसे काटने की बात की वो दोनों सास बहुरिया ने। हाँ उषा, इसीलिए डर के मारे मैं गई ही नहीं वहां पर। तेरे साथ जैसा हुआ वही मेरे साथ हुआ।
हम लोग इतना गर्मा जाई के काम करत रही, लेकिन जाउन काम वाली वह सीमा और पंखुड़ी के घर में जाकर काम करत है, उसे ही कोनो ना कोनो नुकसान होवत है।
ये बात तो हमरे भेजे में फिट ही नहीं होवत है कि आखिर ये माजरा का है बबुआ। तभी वहां पर उनकी बातें काम वाली कांता सुन लेती है। मेरे का तो दाल में कुछ काला लग रहा है बाबा, मैं सच बोलती है, वो दोनों सास बहू एक नंबर की चैप्टर औरत है, ये सब उनकी ही चाल है। हो भी सकते कांता दीदी, अब किसको क्या पता। ठीक है, अब इस बात का पता मैं लगाएगी, क्योंकि कल से उन दोनों के घर पर काम करने मैं जाएगी। फिर मैं भी देखती है कि वो दोनों आखिर करती क्या है। त्यांच्या नानाची टांग। फिर अगले दिन कांता वहां पर जाकर सीमा और पंखुरी से काम मांगती है, जिसके बाद सस्ते दाम में मानने पर वो दोनों उसे काम पर रख लेती है। कांता घर के सारे काम अच्छे से करती है, लेकिन जैसे ही महीने की आखिरी तारीख नजदीक आने लगती है तभी पंखुरी बहू, महीना खत्म होने वाला है, इससे पहले कि हमें इस कांता को पैसे देने पड़े, हमें इसे भी बाकी काम वाली की तरह ही फंसाना होगा। कुछ सोचा है कैसे करेंगे इस बार? हाँ माँ जी, मेरे इस खुरापती दिमाग में एक गर्मा गर्म आइडिया आया है, हम वही करेंगे इस बार। फिर महीने के अंत में कांता जब उनसे पैसे मांगती है तभी, अरे काय की तनख्वाह कांता, देख अभी अभी तेरी दीदी को हॉस्पिटल से लेकर आई हूँ, दवाइयों का दो हजार बिल हो चुका है, क्योंकि कल तूने जो खाना बनाया था वो सही नहीं था।
आह, हाय रे मेरा पेट। कांता, डॉक्टर ने कहा कि खाने में कोई खराबी थी और उसी के कारण हुआ है ये। तुम ही दोषी हो कांता, तुमने खाने में गड़बड़ कर दी।
क्या? अरे कायपन क्या बोल रही है आप दोनों, मेरी बहू बिल्कुल सही कह रही है। अब बिल ही इतना आया है, तू ही जिम्मेदार है इस सब के लिए, इसीलिए तुझे इस महीने की तनख्वाह नहीं मिलेगी। ऊपर से डॉक्टर की अपॉइंटमेंट फीस और गाड़ी के भाड़े में ही तीन हजार रुपए लग गए, उसके पैसे भी तेरी ही तनख्वाह से कटेंगे।
कल का खाना सिर्फ मैंने ही खाया था, उसमें सच में कोई गड़बड़ थी। माँ जी का तो व्रत था, इन्होंने तो उसका एक निवाला भी नहीं खाया, इसीलिए इन्हें कुछ भी नहीं हुआ और मेरी ही हालत खराब हो गई।
अरे आप दोनों ये कैसी बातें करेली हो? अरे दीदी, कल का खाना मैंने भी खाया था, मैं बची हुई सब्जी लेकर गई थी अपने घर पर, और व्रत तो अम्मा जी का था ना, लेकिन साहब और बड़े साहब उन दोनों ने भी खाया होगा, उन्हें तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन वो वो मैं। अब ये बकरी की तरह मैं मैं करना बंद करो और मेरे को मेरे पैसे दो बाबा। मैंने कुछ नहीं किया, खाली फुकट मेरे ऊपर बिल नका फाड़ू। हाँ नहीं तो चला मी चालले आता, कल आती जल्दी टाइम पे। See you, take care and good morning.
इस तरह सीमा और पंखुरी कांता को कुछ भी नहीं बोल पाती और चालाक कांता अपनी तनख्वाह के पैसे लेकर वहां से चली जाती है। ओफो माँ जी, हमारा ये प्लान तो फ्लॉप हो गया और दो हजार भी हमारे हाथ से निकल गए।
जाने दे पंखुरी बहू, हमें हर महीने हमारे पति दस हजार पाँच सौ रुपए देते हैं, उसमें से अगर दो हजार रुपए चले भी गए तो भी हमारे पास बहुत पैसे बचते हैं। लेकिन अगले महीने कुछ तगड़ा प्लान करना पड़ेगा। अब अगले महीने तो मैं ही ऐसा तगड़ा प्लान बनाएगी कि इन दोनों की तो बैंडेज बच जाएगी।
फिर अगले दिन कांता साफ सफाई करते समय बेडरूम का टीवी दीवार से निकालकर जमीन पर पटक देती है और टीवी बुरी तरह टूट जाता है। टूटने की आवाज सुनकर सीमा और पंखुरी वहां पर आ जाती है।
हे भगवान, ये तूने क्या कर दिया कांता? हमारा इतना महंगा टीवी, अरे ये तो पूरे अस्सी हजार का टीवी था और तूने इसे ही तोड़ दिया।
ओ नो, कितना बड़ा नुकसान कर दिया तुमने हमारा। अरे नालायक चुड़ैल, नींद में सफाई कर रही थी क्या, या कोई ट्रेन छूटे जा रही थी तुम्हारी जो इतनी जल्दबाजी में सफाई कर रही थी?
माफ कर दियो मेरे को, मैंने जानबूझ के नहीं गिराया ये टीवी, आप दोनों की शपथ। बस बस, बहुत हुआ तेरा ये नाटक, नालायक औरत। अब मैं तेरी आने वाली तनख्वाह से ही टीवी के पैसे काटूंगी।
और इतना ही नहीं, तुम्हें हर रोज दो घंटे एक्स्ट्रा का काम करना होगा, समझी तुम?
ठीक है दीदी, चलेगा मेरे को। अब क्या कर सकते हैं, गलती तो मेरी ही थी ना, अब भुगतना ही पड़ेगा।
लेकिन अगले दिन कांता आती ही नहीं और वो गुल हो जाती है, जिसके बाद सीमा और पंखुरी टेंशन में अपना सर पकड़ लेती है। माँ जी, ये कांता तो आई ही नहीं, अब हम क्या करेंगे?
हर बार नाटक करते करते इस बार तो सच में ही नुकसान हो गया हमारा, और अब तो कांता भी नहीं आएगी।
सीमा और पंखुरी की सारी बातें उनके पति सुन लेते हैं। इसका मतलब तुम दोनों सस्ती कामवाली रखती थी,
और उनसे जानबूझकर नुकसान करवाकर उन्हें फंसाती थी और उन्हें खाली हाथ भागने पर मजबूर करती थी और हमसे झूठ बोलकर ज्यादा के पैसे लेती थी और अय्याशियां करती थी। छी गिरीश की माँ, आप इतना कैसे गिर सकती हो? ये आप दोनों ने बहुत गलत किया है और आज उन्हीं सारे बुरे कर्मों के फल मिल रहे हैं आप दोनों को। गरीब की मेहनत के पैसे उन्हें मिलने ही चाहिए, लेकिन आपने उनके साथ अन्याय किया है।
हाँ गिरीश बेटा, तुम सही कह रहे हो, हमें हमारे पापों की ही सजा मिली है।
हमें माफ कर दीजिए, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, हम दोनों काफी शर्मिंदा है। दोनों अपने पतियों से माफी मांगती हैं और सारी काम वालियों को उनके हिस्से के पैसे देकर वो अब नई काम वाली रखती है और उसे उसके हक से सारे पैसे देती है। रुक्मिणी की बहू कीर्ति दिन रात घर पर बैठकर बिग बॉस ही देखती रहती है।
कीर्ति बहू, जा जाकर मेरे लिए गर्मा गर्म अदरक की चाय बना और साथ में पराठे भी बना दे।
ओफो माँ जी, प्लीज रुक जाइए थोड़ी देर, अभी मैं बिग बॉस का लाइव टेलीकास्ट देख रही हूँ। तहलका और अभिषेक के बीच बहुत बड़ी फाइट हुई है और उसकी अपडेट तो सबसे पहले मैं ही देखूंगी। <laughs>
अरे नालायक औरत, दिन भर बस बिग बॉस में ही घुसी पड़ी रहती है। तुझे लाज शर्म है या नहीं? तू अपने ससुराल में है, मायके में नहीं।
बस बहुत हुआ। और माँ जी, आप खुद को समझती क्या हो? आज के बाद मैं घर का कोई काम नहीं करूंगी। आप जितनी बुरी और पापी सास इस दुनिया में हो ही नहीं सकती। अरे क्या मैं घूम घूम कर गुलछर्रे उड़ा रही हूँ? बिग बॉस ही तो देख रही हूँ ना।
अरे बाप रे, देख खुद को, ये बिग बॉस देख देख कर तेरी बुद्धि भ्रष्ट हो चुकी है। अपनी सास से ऊंची आवाज में बात करने लगी है तू।
हाँ तो करूंगी मैं ऊंची आवाज में बात। काश मेरे पास भी बिग बॉस के घर वालों जैसा नॉमिनेशन करने का ऑप्शन होता तो मैं आपको ही नॉमिनेट कर देती और इस घर से बाहर निकाल देती। तभी वहां पर कीर्ति का पति गौतम आ जाता है। कीर्ति बस करो, कितना लड़ोगी और? हाँ तो अपनी माँ को समझा कर रखो ना, इन्हें तो हमेशा ही मेरे बिग बॉस देखने से प्रॉब्लम होती है। जा रही हूँ मैं बाहर, आज तो मैं कोई काम नहीं करूंगी और सीधे रात को ही घर पर आऊंगी। इतना कहकर कीर्ति वहां से चली जाती है।
गौतम बेटा,
जब से ये बिग बॉस का नया सीजन शुरू हुआ है तब से कीर्ति का स्वभाव पूरी तरह बदल चुका है। उस शो में तो हर मिनट लड़ाई झगड़े ही होते रहते हैं और वही सब देखकर ये भी बात बात पर मेरे साथ तू तू मैं मैं करती रहती है। माँ, कीर्ति की तरफ से मैं आपसे माफी मांगता हूँ, आप फिक्र मत कीजिए, मैं उसे समझा दूंगा। गौतम कीर्ति को समझाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो उसकी भी बात नहीं मानती और वो बेडरूम के टीवी में ही बिग बॉस देखने में मगन हो जाती है। फिर एक दिन, कीर्ति, ये बिग बॉस देखना बंद कर दो। तुम्हें मैं कब से कह रहा हूँ कि मेरा टिफिन पैक कर दो, मेरा रुमाल और मेरी नीली फाइल भी नहीं मिल रही, मुझे ऑफिस के लिए लेट हो रहा है, लेकिन तुम हो कि बस बिग बॉस देखने में ही व्यस्त हो। चुप रहो गौतम, मुझ पर इतना चिल्लाने का तुम्हें कोई अधिकार नहीं है। मैं तुम्हारी बीवी हूँ, नौकर नहीं। तुम भी बिल्कुल विकी की तरह ही होते जा रहे हो, वो भी अंकिता के साथ ऐसे ही करता है। मैंने कभी तुम्हें नौकरों की तरह ट्रीट नहीं किया कीर्ति, तुम्हारी हर बात में तुम्हारा साथ दिया है, लेकिन अब पानी सर के ऊपर जा रहा है। बिग बॉस देख देख कर तुम भी किसी बिग बॉस कंटेस्टेंट की तरह ही बर्ताव करने लगी हो। हाँ, करने लगी हूँ, क्योंकि आप लोग मुझे वैसा ही ट्रीट कर रहे हो। मैं किसी का भी सुन के नहीं लेने वाली, सबका उल्टा जवाब दूंगी। तुम्हारा बर्ताव देखकर कोई भी यही कहेगा कि गलती तुम्हारी ही है। कीर्ति, कोई तुम्हें सुनाने वाला नहीं है यहाँ पर। तुम ही माँ और मुझ पर आवाज चलाने लगी हो, छोटी छोटी बातों पर झगड़े करने लगी हो। फिर गौतम अपना काम खुद करता है और गुस्सा होकर ऑफिस चला जाता है, लेकिन कीर्ति को इस सब से कोई फर्क नहीं पड़ता और वो हॉल में जाकर आराम से स्नैक्स खाते हुए बिग बॉस देखने लगती है। <laughs> ये चिंटू समझ भी ना बहुत फनी है, अब भी मजा आएगा जब औरी की घर में एंट्री होगी। <laughs> बेशर्मी की भी हद होती है बहू। मेरा बेटा बिना टिफिन के ऑफिस गया है और तू यहाँ खीकी करते हुए घटिया शो देख रही है। अरे ओ बुढ़िया, ज्यादा बोलो मत। अगर आपको अपने सपूत की इतनी ही पड़ी थी तो आपने क्यों नहीं बना कर दिया उसे? अब ज्यादा भाषण मत दो मुझे और चलती बनो यहाँ से। मेरे पास आप जैसे बेवकूफ लोगों से बात करने का फालतू समय बिल्कुल भी नहीं है। छी, क्या थी और क्या हो चुकी है तू बिग बॉस देख देख कर। अरे शुक्र मना कि हम लोग तुझे यहाँ आसरा दे रहे हैं, वरना अभी तक तो मेरी जगह कोई और सास होती तो कब का तुझे निकाल चुकी होती घर के बाहर।
अरे जाओ जाओ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप लोग मुझे निकाल भी दोगे तो मैं खुद का खुद देख सकती हूँ। आप अपना देखो और ज्यादा इतराओ मत, वरना मैं कुछ ऐसा कर दूंगी जिसके चलते आपको ही ये घर छोड़कर जाना पड़े। हम्म, तेरे तो मुंह लगना ही बेकार है। तू तो अपने मुंह से जहर के अलावा कुछ और उगल ही नहीं सकती। एक दिन कीर्ति की ननंद पायल कुछ दिनों के लिए अपने मायके रहने आती है। अरे फिर से आ गई तुम? अभी कुछ महीनों पहले ही आई थी ना तुम? अरे कितनी बेशरम हो तुम, जो बार बार मुंह उठाकर अपने मायके चली आती हो। भाभी, ये आप कैसी बातें कर रही हो? कीर्ति बहू, भूलो मत, तुम इस घर की बहू हो और पायल इस घर की बेटी। तुमसे पहले ये इसका घर है और ये जब चाहे आ जा सकती है। तुम कोई नहीं होती इसे कुछ कहने वाली। कोई नहीं क्या कोई नहीं? अरे मैं इस घर की बहू हूँ और जितना हक इसका इस घर पर है उससे ज्यादा हक मेरा है, क्योंकि अब ये शादी के बाद पराई हो चुकी है। तो आप मुझे मत सिखाओ, वरना मैं आप दोनों का बैंड बजा दूंगी। इतना कहकर कीर्ति बिग बॉस देखने चली जाती है। बिग बॉस देखकर ये लड़की एकदम बुरी बनती जा रही है। लड़ाई झगड़े किए बिना उसके पेट में खाना भी हजम नहीं होता। तू उसकी बातों का बुरा मत मान बेटा। लेकिन पायल के आने के बाद कीर्ति पायल से लड़ाइयाँ करने लगती है और बात बात पर उसे कुछ भी बोलती रहती है। एक दिन, भाभी आज मुझे चीज केक खाने का बहुत मन कर रहा है, आप प्लीज मेरे लिए बना दोगी क्या? मैं जानती हूँ आपने शादी के पहले भैया के लिए बनाया था। अभी मैं बिग बॉस देख रही हूँ, आज सलमान खान का वीकेंड का वार का एपिसोड है और तुमने क्या मुझे अपनी पर्सनल नौकरानी समझ के रखा है क्या? अगर मन है तो खुद बना लो या बाहर से ऑर्डर कर लो, लेकिन बार बार अपनी ये सड़ी हुई शक्ल लेकर मेरे पास मत आया करो। नॉनसेंस, हटो अब। पायल को कीर्ति की बात का बहुत बुरा लगता है और वो उदास होकर अपने ससुराल चली जाती है। ये देख रुक्मिणी और गौतम बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं। इसकी वजह से ही मेरी पायल उदास होकर फिर से ससुराल चली गई। अरे बना देती उसके लिए चीज केक, कौन सा छप्पन भोग बनाने के लिए बोला था उसने? कीर्ति, अपनी इन हरकतों को सुधारो, तुम दिन ब दिन बहुत बिगड़ती जा रही हो, वरना ना चाहते हुए भी मुझे वो करना होगा जिसका अंजाम तुम्हारे लिए बुरा होगा। ये फालतू की धमकियां किसी और को जाकर दो, मुझे नहीं, समझे तुम?
और गई तो गई। मेरे लिए तो उसके चीज केक से ज्यादा इम्पोर्टेंट ये बिग बॉस का एपिसोड है। कीर्ति को किसी की बात का कोई फर्क नहीं पड़ता और वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आती। घर में ही नहीं बल्कि वो मोहल्ले में भी बहुत झगड़े करने लगती है। और ऐसे ही एक दिन पानी भरते समय वो लाइन के बीच में ही घुस जाती है। ए कीर्ति, तू लाइन के बीच में आई है, हमारा नंबर है अब, जा पीछे खड़ी रहे, समझी ना? अरे चुड़ैलो, ये तुम्हारे बाप का नल है क्या? हर किसी को नल का पानी लेने का हक है और मैं वही कर रही हूँ। हाँ, घुसी में लाइन के बीच में, जो उखाड़ना है उखाड़ लो। इसका आजकल तो कुछ ज्यादा ही मुंह चलने लगा है। एक वक्त था जब ये सिर्फ मीठी बातें किया करती थी, लेकिन आज देखो उसकी जबान पर लौंगी मिर्ची है। छी, जंगली बिल्ली की तरह बस झगड़ती रहती है। कीर्ति के झगड़ों के कारण मोहल्ले वाले को बहुत परेशानी होती है और वो सब एक साथ मिलकर मकान मालिक को कंप्लेन करते हैं और मकान मालिक गुस्सा होकर रुक्मिणी और गौतम के पास आता है। कीर्ति के कारण मोहल्ले में काफी दिक्कत हो रही है, ये बहुत झगड़े करती है और सबसे बदतमीजी से पेश आती है। अगर इसकी ये हरकत बंद नहीं हुई तो आप लोगों को ये मकान खाली करके जाना होगा। ये मेरी आखिरी चेतावनी है। हमें माफ कर दीजिए साहब, आज के बाद आपको और मोहल्ले वालों को शिकायत का कोई मौका नहीं मिलेगा, इसका वादा मैं करता हूँ आपसे। जब कीर्ति ये सब देखती है तब उसे काफी डर लगता है और साथ ही उसे उसकी गलतियों का एहसास भी हो जाता है। मुझे माफ कर दो माँ जी, मुझे माफ कर दो गौतम, मेरे कारण ये सब हुआ और मकान मालिक आकर चेतावनी देकर गए। शायद आप दोनों सही हो, ये सब बिग बॉस देखकर ही हुआ है। लेकिन मैं आप दोनों को वचन देती हूँ कि आज के बाद मैं कभी बिग बॉस नहीं देखूंगी और सबसे प्यार से पेश आऊंगी।
चलो देर आए दुरुस्त आए, तेरी अक्ल तो ठिकाने आई।
फिर कीर्ति अपनी ननंद और मोहल्ले वालों से माफी मांगती है और बिग बॉस देखना बंद कर देती है और सबके साथ अच्छे से पेश आती है।